शाहरोखान की कही हुई बात सुनकर अजय देवगन ने दिखाया प्यार लेकिन यार ये सब बेकार विदाउट सनफ सर्तार क्योंकि आखिरकार इन दोनों स्टार्स की फिल्मों के बीच चल रही लड़ाई अब एक कानूनी जंग का रूप लेकर सब के सामने खुल कर आ गई है जी नहीं, ना तो सुनने में कोई प्रॉब्लम हुई है और ना ही समझने में बस टाइमिंग थोड़ी गरबर हो गई है क्योंकि यश्राज फिल्म्स की जब तक है जां के सामने दूसरी फिल्म्स के लिए सिर्फ 20-30% स्क्रीन्स छोड़ने की स्ट्राटीजी से नाराज अज़े देवगन का कानूनी वार इस से पहले की अपना कोई कमाल दिखा था यश्जी के सड़न डिमाईस की खबर ने बॉलिवुड को चौंका दिया जब अज़े देवगन की कानूनी लड़ाई दुनिया के सामने आती तो एक बड़ा हंगामा जरूर होता और बॉलिवुड में एक बड़ा डीबेट भी शुरू हो सकता था चलिए अब आपको डीजल में पूरा मामला बता ही दिया जाए दरसल 18 उक्टोबर को यश राज फिल्म्स की 70% स्क्रीन्स की डिमांड के खिलाफ अज़े देवगन ने कौट का दर्वाजा खटखटाया था लेकिन इससे पहले कि अज़े को कानून से कोई मदद मिलती 21 उक्टोबर को यश जी के निधन के खबर ने इंडस्ट्री को शौक में डाल दिया पर अब खबर आई है कि अज़े का भेजा हुआ नोटिस यश राज तक पहुँच गया है वही यश राज ने एक official email भेज कर मीडिया को बताया है कि सनव सर्दार की तरफ से आया ये मूव उनके रपीटिट बैनर के लिए एक शौक से कम नहीं यश राज की तरफ से आई इस सफाई में कहा गया है We would like to clarify at the outset that we still haven't received any notice from the commission and will suitably represent our stance if and when called upon to do so A Yash Chopra Shah Rukh Khan movie coming after a gap of 8 long years did not need any coercion for contractual screening Additionally, some ex-bitters who played Ektha Tiger have chosen not to screen Jab Tak Hen Ja Interestingly, of the 10,500-plus single screens available on an all-India basis, we have booked less than 1,500 single screens We had announced Jab Tak Hen Ja would be a Diwali 2012 release as far back as 27 June 2011 It was odd that Son of Sardar announced their release for the same day, almost a year later on 29 May 2012 They were also able to lock their final distribution partner as late as 4 October 2012 Now you will understand this issue that you will have the same problem Yes, Ajay Devgarh has always tried to try to see that the issue of media But it is always saying that they had a dissolution to the Son of Sardar Once they had a dissolution with the screens, there was no one thing to give you I never had a discussion of any one thing, I didn't have a discussion of anything I didn't have a discussion of any one thing I am a discussion of any one thing I couldn't have a discussion of any other issues की उस डील से हुई जिसमें यश्राज ने जब तक है जां को भी एक्था टाइगर के बराबर ही स्क्रीन्स में रिलीज करने की कंडिशन रखी थी याने लगता है यही वह कंडिशन थी जिसकी वज़े से अजे को लेना पड़ा कानून का साहरा और वो पहुंच गए अब सनौसर्दार के लिए अजय जो कानूनिव पाण साहरा और वी यह जो थी जुड़ागे प्रफोंच गए लिए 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 ज़ेगी यह जो चाहरा कानून का लिए लोगता है जो प्रफेड़ा टार शब्रावन रखी जारा ने जो कर विए लिए लिए न कर लड़ाई लड़ रहे हैं उसमें उन्हें कामियाभी मिलती है या नहीं लेकिन अजय के यश्राज को भेजी हुए इस नोटिस से कुछ बाते तो क्लियर हो ही गई हैं एक तो ये कि इंडस्ट्री में किसी एक बैनर या प्रोडक्शन हाउस या फिल्म कंपनी की मनौपली रोक ते ही देखते कभी कभी प्रॉफिट पाने की लड़ाई भी बन जाती है फॉर इलेका श्रिवास्तवा जूम मुंबाई